फ्रेंड्स, आज हमारे यहाँ फ्रेंड आ गई हैं। उन्होंने कहा कि शालिनी, तुम रेसिपी तो डालती हो लेकिन कुछ बना के नहीं खिलाती हो। तो मैंने कहा चलो बनाते हैं फटाफट कुछ जल्दी से, क्योंकि उसके साथ मुझे मार्केट भी जाना था। तो मैंने कहा चलो भजिया बनाते हैं। मेरे पास रखा था प्याज, बेसन सभी के घर में होता है, तो मैंने सोचा कि फटाफट इसी के बनाते हैं। तो पहले चटनी बना लेते हैं। इसके लिए हमने धनिया ले लिया है, थोड़ी सी धनिया है ये, और चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ले ली हैं और दो हरी मिर्च ले लेते हैं। अब हम टमाटर ले लेंगे, तो दो टमाटर काट के इसी में डाल देते हैं, फटाफट बनाना है। और इसमें थोड़ा सा सॉल्ट भी डाल देंगे। तो टमाटर हमने कट कर लिया है। अब इसी में हम थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे और जीरा भी डाल देते हैं। चलिए अब इसको पीस लेते हैं। थोड़ा सा इस पर पानी डाल देंगे और फटाफट ये हमारी चटनी बनकर तैयार है। अब इसके लिए हम प्याज ले लेते हैं। तो ये हमने प्याज स्लाइस में काट लिए हैं इस तरह से। तो ये दो प्याज हैं बड़े, इसमें थोड़ी सी हरी धनिया डाल देते हैं और इसी के साथ में हम थोड़ी सी एक हरी मिर्च डाल देते हैं, बारीक काट लिया था हमने, और थोड़ा सा जीरा डाल देते हैं। अब हम इसमें बेसन मिलाएंगे। तो चार से पाँच चम्मच हम इसमें, चायपत्ती वाला जो चम्मच होता है वो चम्मच है, चार से पाँच हम इसमें हम बेसन मिला देते हैं। तो बेसन और थोड़ा सा सॉल्ट डाल देते हैं। तो बेसन आप इसमें जब मिलाएंगे तो अगर थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा पानी तो आप बेसन इसमें और ऐड कर सकते हैं। थोड़ी सी लाल मिर्च डाल देते हैं और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि प्याज में पानी रहता है। और इसका पेस्ट बना लेंगे इस तरीके से। तो बहुत ज़्यादा गीला नहीं करेंगे, पकौड़े के फॉर्म में करेंगे इस तरीके से। तो बेसन मुझे लग रहा है कि कम है, थोड़ा सा इसमें और, और ऐड करेंगे हम। पहले इसको मिला लेते हैं अच्छे से। मुझे कम लग रहा है, थोड़ा सा इसमें और मिलाएंगे, डेढ़ चम्मच के करीब। चलिए चटनी को देख लेते हैं। चटनी हमारी देखिए इसका रेडी है। तो ये देखिए कितनी बढ़िया ग्रीन ग्रीन चटनी बनकर तैयार है। भजिया के साथ चटनी रहे तो मज़ा ही कुछ अलग है। चलिए इसको दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। तो ये चटनी बनकर तैयार है हमारी, थोड़ी सी पतली ही रखी है हमने। अब हम इसमें कढ़ाई रख दिया है गैस पे, ऑयल भी डाल दिया है, ऑयल मेरा गर्म हो गया है। अब थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन इसमें निकाल कर हम इसको इसमें डाल देंगे पकौड़े के तरीके से, इस तरह से। तो आप चम्मच से भी डाल सकते हैं, पर हम हाथ से ही डालते हैं। इस तरीके से छोटे-छोटे पकौड़े हमको इस तरीके से डाल देने हैं।
तो सारे पकौड़े को हमने डाल दिया है। अब चलिए अलट पलट लेते हैं। तो धीमे ही गैस पे इसको पका रहे हैं, बना रहे हैं, नहीं तो जलने लगता है क्योंकि बेसन बहुत जल्दी जलने लगता है। तो देखिए कितनी क्रिस्पी पकौड़े हमारे बन रहे हैं। थोड़ा सा इसको और लाल होने देंगे। इसी तरीके से बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे, अलटेंगे पलटेंगे इसी तरीके से। चलिए अब इसको निकाल लेते हैं। तो हमारे क्रिस्पी पकौड़े बनकर तैयार हैं। देखिए कितनी जल्दी फटाफट बनकर तैयार हो गए। ये देखिए कितना बढ़िया।
पकौड़े हमारे तैयार। चलो।
दूसरा भी निकाल लेते हैं इस तरीके से। तो सारे पकौड़े हमारे बनकर तैयार हैं। तो जैसे हमने अपने फ्रेंड के लिए बनाया है फटाफट जल्दी, आपके यहाँ भी कोई मेहमान आए तो आप फटाफट इस तरीके से पकौड़े बना सकते हैं। देखिए कितना क्रिस्पी और कितना बढ़िया प्याज और बेसन और ये चटनी भी तैयार है हमारी। तो चलिए सर्व करने के लिए तैयार है। रेसिपी अच्छी लगे तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ये देखिए कितना बढ़िया बनकर तैयार है।